दोस्तो जिस तरीके से एक बड़ी पेड़ का निर्मान छोटी से बीच से होती है ठीक उसी तरह बड़े बड़े बिमारियों का जन भी हमारी छोटी छोटी गलतियों से होती है हम लोग जाने अन जाने में कई ऐसे गलतियों को कर जाते हैं जिसके बारे में हमें पता ही नहीं होता और बाद में हमें उसका खाम्याजा भुगतना पड़ता है तो अगर आप भी चाते हो कि आप हमेशा स्वस्त्र हो, आपको किसी भी तरह की कोई बिमारी ना हो, आपको कभी भी हस्पताल जाने की जर्वत ना पड़े, तो बने रहेगा वीडियो के end तक Misstake No. 1- Touching the face without washing hand देखे हम लोग जैसे सुबह सो कर उठते हैं तो हमारा हाथ सबसे पहले हमारे फेस को टच करता है जो कि हमारी सबसे बड़ी mistake है क्योंकि जब हम लोग रात में सो रहे होते हैं तो हमारा हाथ हमारे body के कई सारे different parts को टच करती है जिसके वज़े से हमारी हाथों में कई सारे सूच में जिवानू, किटानू और वैक्टिरिया स्चिपक जाती है और जब हम लोग सुबह उठते ही अपने फेस को टच करते हैं तो वो जिवानू हमारी फेस के रोमचिद्र के द्वारा अंदर चली जाती है और बाद में यही जिवानू किटानू बड़े बड़े पिंपल्स और एक्ने का रोप ले लेती है इसलिए आप जब भी सो कर उठें तो सबसे पहले अपने हैंड को वास करें फिर जाकर अपने फेस को टच करें देखें मैंने आपको कई सारे वीडियो में बताया है कि आपको सुबा उठकर खाली पेट पानी पीना चाहिए क्योंकि ये चीज हमारे पेट को डिटॉक्स करने का काम करती है लेकिन आप में से अधिकांस लोग गलती क्या करती हो कि सुबा उठते ही थंड़ा पानी या फिर फ्रीज का पानी पी लेते हो लेकिन जब आप सुबा खाली पेट थंड़े पानी को पी लेते हो तो सबसे पहले ये आपके आतों में चाकर सिकूर जाती है और ये धीरे धीरे पहले गर्म होती है और फिर जाके हमारा बाडी इसे यूज में लाता है और इस प्रकिरिया में हमारे बॉडी का लगवग 32% कैलोरी बर्न हो जाती है और साथ ही साथ हमारा डाइस्टिप सिस्टम भी स्लो हो जाता है तो सुबा उठकर पानी तो जरूर पिए लेकिन हलका गर्म पानी पिए या फिर उस पानी को नॉर्मल टेंपरिचर में पिए हम लोग जैसे ही सुबा उठते हैं तो हम लोग सबसे पहले बर्स करने के लिए जाते हैं लेकिन इस दोरान हम लोग सबसे बड़ी गलती जो करते हैं वो ये है कि तूथ पेस्ट को बरस पे पूरा भर कर लेना क्योंकि हम लोगों को ऐसा लगता है कि हम लोग जितना ज़्यादा तूथपेश्ट को लेंगे हमारा दांत उतना ही ज़्यादा क्लीन होगा और हमारे मसूडे उतना ही ज़्यादा मजबूत बनेंगे लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि kolgate को बनाने के लिए sodium fluoride और propylene glycol जैसे chemicals का यूज किया जाता है और ये वही chemicals है जिसे चुहे मारने वाले poison को बनाने के लिए भी इस्तिमाल किया जाता है और इसलिए ये chemical हमारे दात और मसूडे दोनों के लिए हानिकारक होती है ये तो kolgate में इसलिए मिलाया जाता है ताकि kolgate में और जादा ज़ाग आए इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ब्रस पे kolgate को पूरा भर कर नहीं लेना है बलकि एक मटर के दाने के जितना लेना है देखे हम लोग जैसे ही मूद हो लेते हैं इसके बाद जाते हैं किसी टौवल से अपने फेस को पोचने के लिए और यहाँ पे हम लोग सबसे बड़ी जो कलती करते हैं वो यह है कि हम लोग अपने फेस को टौवल से बहुत जोर से साप करते हैं और जब हम लोग हरोज इसी तरीके से अपने फेश को साप करते हैं तो धीरे धीरे हमारा स्कीन्स मसल से धीला पढ़ने लगता है और जिसके वज़े से बहुत कम उम्र में ही हमारी फेश में जुर्रियां आने लगती है और जिससे की आप यंग होने के बावचुद भी बहुत ज़्यादा उम्रदार लगते हो तो इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी आपको अपने फेश को ज़्यादा तेजी से साप नहीं करना है बलकि आराम से केवल टौवल को टच करके पानी को साप करें आप में से बहुत से लोग 20-30 रुपे बचाने के चक्कर में अपने दातों का बहुत भारी नुकसान कर बैठते हैं एक्सपर्ट के अनुसार हम लोग को हर दो महिने के अंदर अपने तूथ ब्रस को चेंज करना चाहिए लेकिन हम लोग तो अपने तूत प्रस को तब तक नहीं फेखते हैं जब तक कि उसके ब्रिसल्स पूरी तरीके से खराब ना हो जाए लेकिन ये आपकी एक बहुत बढ़ी मिश्टेक है क्योंकि जब ब्रस के ब्रिसल्स खराब हो जाते हैं तो उससे आपके दान्त जरासा भी साफ नहीं होते हैं। इसलिए हर दो महिने के अंदर अपने तूद प्रस को जरूर ही बदल दें। आप इसे ऐसे बहुत से लोग हैं जो कि सुबा उठने के बाद मीठा का सेवन करते हैं। जैसे की चाई, बिस्किट और वो हर एक चीज जो की चीनी से बने हुई है वो हमारे पेट में जाकर गैस पैदा करती है। और हमारे लिवर और पैंक्रियास पे बहुत बुरा परभाव डालती है। इसलिए हमेशा सुबा की सुर्बात नैचुरल फूट से करना चाहिए। क्योंकि सुबा के खाने का हमारे बॉड़ी पे बहुत जादा असर पड़ता है। देखे आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे जो कि सुबा के नास्ते के बाद नहाते हैं। लेकिन आपको ऐसा कभी भी नहीं करना चाहिए। क्योंकि जब भी हम लोग कुछ भी खाते हैं तो उसे पचाने के लिए खून का बहाव हमारे पेट की और जादा होने लगता है। लेकिन जैसे आप खाने के बाद अगर तुरंत नहा लेते हो तो आपका सरीर ठंधा पड़ जाता है और उसे दुबारा से उसे टेंपरेचर में लाने के लिए खून का बहाव आपके पेट की और कम और पूरे बाड़ी के और जादा होता है। और जिससे आपका पाचन तंत्र बहुत जादा धीमा पड़ जाता है और आपने जो खाया है वो सही से नहीं पचता है। इसे दिए नहाने का काम खाने से पहले या फिर खाने के एक घंटे के बाद करना चाहिए। आप में से अधिकांस लोगों के घर में ऐसा होता हुआ कि एक ही टौवल का इस्तिमाल आपके फैमली के हर एक मेंबर्स कर रहे हैं और इतना ही नहीं बलकि हर एक अलग-लग कामों के लिए उसी टौवल का इस्तिमाल किया जा रहा है। नहाने के लिए भी उसी टौवल का इस्तिमाल कर रहे हैं, खाने के बाद हाथ पोचने के लिए भी उसी टौवल का इस्तिमाल कर रहे हैं लेकिन ये आपकी सबसे बड़ी बिस्टेक है। क्योंकि ऐसा करने से क्या होता है कि आपके बॉडी में जो जिवानों कितानू है आपके family members के बॉड़ी में जो जिवानों कितानू है वो एक दूसरे के साथ आधान परना हो जाते हैं और जो कि सबसी बड़ा infections का कारण है और इसे के वज़े से आपके बॉड़ी में दाद खा ये गलतियां आपको आज बहुत जादा छोटी लग रही होगी लेकिन यही छोटी गलती आपको एक दिन बहुत बड़ी बिमारी का सिकार बना सकती है। तो इसी तरह के health और fitness related वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe करके bell icon को दवाना बिल्कूल भी ना भूले। तो वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।